Unboxing Oppo F21 Pro smartphone. तो फटाफट से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और वीडियो में आपके लिए सरप्राइज भी रखा है। गिब्बे में कैसे पार्टिसिपेट करना है तो गाइस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद नेक्स्ट में यहाँ पे लीड देखने के लिए मिल जाता है। इसके अंदर हमें सबसे पहले सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है एंड कुछ ओप्पो की गाइडलाइंस मिल जाती हैं, आजकल कोई रीड नहीं करता। नेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पे फ़ोन का कवर मिल जाते हैं और देखते हैं क्या कुछ हमें ओप्पो ने यहाँ पे इम्प्रूवमेंट देखने के लिए मिले हैं हमारे Oppo F21 Pro smartphone के अंदर। नेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पे हमें एक बॉक्स कंटेन में type C to type C data cable मिल जाती है एंड नेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पे एक फास्ट अडाप्टर मिल जाता है ओप्पो का, जो कि स्मार्टफोन को यहाँ पे 33 वाट का फास्ट अडाप्टर दिया है ओप्पो ने, जो कि हम अपने Oppo F21 Pro smartphone को चार्जिंग कर पाएंगे। तो चलिए इसको साइड में रख लेते हैं। नेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पे हमने अपने स्मार्टफोन को स्विच ऑन कर लेते हैं दोस्तों और देखते हैं क्या कुछ हमें डिस्प्ले मिल जाती है, कैसी परफॉर्मेंस मिलने वाली है, सारी डिटेल्स बताने वाले हैं। तो गाइज वीडियो को पूरा देखना। तो वीडियो को यहाँ पे देख सकते हो स्मार्टफोन को स्विच ऑन कर लिया है। तो गाइज डिस्प्ले की अगर सबसे बात कर लूँ तो सबसे पहले तो 6.43 इंच की आपको अमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है, या कि आपको कलर ऑपरेशन सिस्टम मिल जाती है दोस्तों, क्योंकि इसमें हमें अच्छी डिस्प्ले मिल जाती है, हल्के बेजल्स मिल जाते हैं स्क्रीन के अंदर, कुछ ज़्यादा बेजल्स नहीं मिलते हैं। एंड मेरे को यहाँ पे इसकी डिस्प्ले अच्छी मिली। तो जल्दी से इसको सेटअप कर लेते हैं स्मार्टफोन को एंड आपको सारे डिटेल बता देते हैं। इसमें हमें यहाँ पे यानी कि 45 एम एच की बैटरी मिल जाती है इस फ़ोन के अंदर एंड 33 वाट का फास्ट अडेप्टर के साथ स्मार्टफोन देखने के लिए मिल जाता है। और ये स्मार्टफोन जो कि फ्रंट में हमें यहाँ पे कैमरा अच्छा मिल जाता है, मिडिल में जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट आपको मिल जाता है। तो गाइज मेरे को यहाँ पे इसकी वैल्यू अच्छी लगी दोस्तों, क्योंकि ये स्मार्टफोन में एक अच्छा क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का अच्छा चिपसेट देखने के लिए मिल जाता है, जो कि परफॉर्मेंस अच्छा लेवल का आपको मिल जाता है। एंड सिक्स जी बी के साथ में उसी के साथ में one twenty eight G B वाला वेरिएंट देखने के लिए मिल जाता है। सो गाइज वीडियो को पूरा देखना, गिब्बे कैसे ज्वाइन करना है, पार्टिसिपेट। तो गाइज वीडियो यानी गिब्बे के लिए आपको वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल कर देना, जिससे मेरे जेल निकालूँ आपका इसका नोटिफिकेशन आ जाए दोस्तों। क्योंकि ये दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको हल्के बेजल्स मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले मेरे को यहाँ पे कॉम्बिनेशन अच्छा लगा दोस्तों, क्योंकि डिस्प्ले हमें यहाँ पे अच्छा फुल एच डी वाला वगैरह मिल जाता है दोस्तों अमोलेड डिस्प्ले का। अगर बात करें इस स्मार्टफोन की कैमरे की तो हमें ट्रिपल रियर कैमरे का एक सेटअप देखने के लिए मिल जाता है इस फ़ोन के अंदर। एंड यहाँ पे कुछ आपको पोर्ट्रेट वगैरह मिल जाती हैं, सेटिंग्स वगैरह, एंड अपने स्मार्टफोन को अच्छे से मैनुअली कर पाएंगे। इस फ़ोन का Price आपको अगर अनुमान की बात की जाए तो यहाँ पे 25,000 के अंडर में देखने के लिए मिल जाता है और इंडिया मार्केट के अंदर यही अप्रैल में Launch होने वाला है इंडिया में, और काफ़ी ज़्यादा बेस्ट आपको मिल जाती है। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बेस्ट स्मार्टफोन है।